Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Allahabad University यानी Allahabad University में जो आप लोगों ने एग्ज़ाम दिए थे स्किल टेस्ट के, जिसमें आपके senior technical assistant, technical assistant और junior office assistant और जो है बोटमैन, वाटरमैन जो भी थे उनके सारे फाइनल रिजल्ट जारी करे गए हैं। आज ही आई ये लिस्ट यूनिवर्सिटी की मेन ऑफिशियल साइट पर है, आप स्क्रीन पर भी देख पा रहे होंगे। मैं आपको एक बार यहाँ पे दिखा रही हूँ। आप सभी लोगों को जिनको भी ये पीडीएफ नहीं मिले वो आपको टेलीग्राम लिंक है डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ जाके टेलीग्राम पे देख सकते हैं। नहीं तो आप खुद से मेन Allahabad University की साइट पर जाइए, यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद गूगल पे सर्च करिए, आएगा यूनिवर्सिटी का, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। आइए देखते हैं हम लोग रिजल्ट क्या आया है। देखिए पहला आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे कि सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट की है, ये जनरल कैटेगरी की है, कैटेगरी वाइज रिजल्ट आउट किए गए हैं। देखिए जो है जनरल कैटेगरी में छः कैंडिडेट है, ये इनके यहाँ पे नाम शो कर रहे हैं और रोल नंबर और फॉर्म नंबर है। आप लोग यहाँ से इस चीज़ को मिलान कर सकते हैं। स्क्रीन पे आपको मैं एक बार दिखा रही हूँ, आप लोग पीडीएफ से भी देख सकते हैं। उसके बाद है ओबीसी कैंडिडेट का है यहाँ पर, ठीक है, और उसके बाद है एससी कैटेगरी का। ये सभी किस पोस्ट के लिए हैं, तो सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट के ही हैं। फिर हम और आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पीडीएफ आपकी आई है, ये टेक्निकल असिस्टेंट की है। टेक्निकल असिस्टेंट में देखिए जनरल के जो कैंडिडेट हैं उनकी जो रिजल्ट आए हैं ये रहे सामने, पांच कैंडिडेट हैं, उनके नाम यहाँ पर शो कर रहे हैं और रोल नंबर फॉर्म नंबर पड़ा हुआ है। उसी प्रकार से ओबीसी के दो कैंडिडेट हैं, एससी कैटेगरी में जो है एक कैंडिडेट के नाम दिए गए हैं टेक्निकल असिस्टेंट में। जितनी पोस्ट थी उसके अकॉर्डिंग जो है रिजल्ट जारी किए गए हैं। उसके बाद यहाँ बारी आती है junior office assistant के, इसके कैंडिडेट ज़्यादा हैं। इसमें टोटल आपको पता होगा कि 49 ही सीटें थी, तो उतने ही लोगों का सिलेक्शन भी हुआ होगा। जिन लोगों का भी हुआ है सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन। यदि आप सभी लोग चाहें जिनके भी सिलेक्शन हुए हैं तो आप अपने जो भी चीज़ें हैं, एक्सपीरियंस रहा आपका वो, तो वो चीज़ शेयर कर सकते हैं। दूसरी बात, एक चीज़ और मैं बता दूं कि आप सभी लोग कहेंगे कि यहाँ फाइनल कट ऑफ नहीं दिखा रहा है, तो देखिए अभी तक जितने भी इन्होंने रिजल्ट जारी किए किसी के भी फाइनल कट ऑफ तो दिए ही नहीं है, तो इनके भी नहीं अभी आए हैं, ठीक है। जिनके नाम है उन्हीं का हुआ है, आप यहाँ पे देख लीजिएगा। फॉर्म नंबर रोल नंबर को मैच कराइए। देखिए यहाँ लिखा हुआ है junior office assistant, ये जनरल के लिए है, जनरल के कैंडिडेट है। हम देखते हैं यहाँ पे टोटल जनरल के कैंडिडेट 21 है। उसके बाद है junior office assistant में ओबीसी के कैंडिडेट, ओबीसी के कैंडिडेट में देखेंगे आप यहाँ पे, ठीक है, तो तेरह कैंडिडेट ओबीसी के हैं, यहाँ स्क्रीन पे है, आप ऐसे भी देख सकते हैं, मैच करा लीजिएगा। उसके बाद है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में दिया हुआ है, यहाँ पर चार कैंडिडेट हैं जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में हैं। उसके बाद एस सी कैटेगरी में देखिए सात कैंडिडेट के नेम दिए हुए हैं, एस टी में देखिए चार हैं, ठीक है, और हम आगे बढ़ते हैं। तो आगे आपका दिया हुआ है यहाँ पे बोटमैन, ठीक है, ग्राउंड्समैन, वाटरमैन, और इन लोगों के भी रिजल्ट आ चुके हैं फाइनल। तो जिन लोगों के भी एग्ज़ाम नहीं हुए, जो लोग वेट कर रहे हैं अभी, अब आपकी भी जो है एग्ज़ाम डेट जल्द ही जारी करे जाएंगे। जितने लोग भी अगर इसे सुन रहे हैं, देख रहे हैं, आप सभी को एक इन्फॉर्मेशन देनी है। मैं अभी कुछ दिन पहले ही आपको एक वीडियो द्वारा चीज़ें प्रोवाइड करूँगी, वो है आपकी इग्नू से वैकेंसीज आई हैं, काफ़ी अच्छी हैं। मैं उसके डिटेल्स आपको प्रोवाइड करूँगी, जो लोग इच्छुक होंगे वहाँ से देख सकते हैं और ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी। और जिन लोगों के नहीं हुए, निराश होने की ज़रूरत नहीं है, मौके बहुत आते हैं, आप सबको पता है, सीटें जितनी होती हैं उतने ही सिलेक्शन होते हैं, वो चाहे जैसे भी हो रहे हों, ठीक है। तो आप लोग अपनी नेक्स्ट जो भी एग्ज़ाम है आगे चल के तैयारी करिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, इसमें सिर्फ इतनी ही जानकारी देनी थी। तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।